हाई दोस्तों स्वागत है आपका नथिंगी टीवी में और आज मिला आया हूँ आपके लिए यू यूफोरिया हंटट और मैं इसे काफी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ और सबसे पहला अकर्शन इस फोन का है इसका आप देखेंगे साइड जो है मेटालिक है और यह पूर कि आप देखी सकते हैं हाथ में पक्ड़ियों कि इतना बढ़िया लग आ ऐफोन और बात करें डिस्प्ले की टच बहुत अच्छा है डिस्प्ले कॉर्णिक रोल ग्लास 3 से प्रटेक्टेड है तो और भी मज़िदार हो जाती है बाते और अगर मैं आप बैक प्लेट होती है बैटरी रिमुवबल है दो हजार दो सो तीस यानि 2230 मिलियापार की बैटरी है जो की अच्छा बैक प्रवाइड करती है अगर हम है यूज नहीं करते तो राम से एक दिन चलती है थोड़ा है वी यूज पुट अंदर करते हैं फोन को तो हमें शाम के बाद थोड़ चार्ज प्रवाइड करना ही पड़ेगा दो सिम का स्लॉट है माइक्रो एस्टीस का स्लॉट है जिससे आप मेंबरी और एक्सपांड कर सकते हैं हलांकि इसमें 16GB मेंबरी अविलेबल है यूजर को मैं उसमें से आपको दिखा देता हूं कितनी GB आपको मिलेगी तो उसके ल आपस की बात करें 2GB RAM है काफी स्पेस है यह मैंने चेक करके दिखाया पिछले वीडियो में आप कानडी सब्सक्राइब कीजिए यहां पे हिट करके अगर नहीं देखा तो सिस्टम 221 MB RAM ले रहा है आपस 261 ले रही है फ्री 1.4 GB फ्री है यह बहुत अच्छी बात है बहुत कम होता है कि हमें 12 GB 2 GB में से फ्री मिलती है तो साइनोजन जो इसमें Android के साथ है वो काफी बहतरी इनकाम कर रहा है इस मामले में परफॉर्मेंस की बात करें तो मैंने इसमें Android बेंचमार्क चलाया था और 22,641 का स्कोर है 22641 फोन हलाकी नीचे रांग कर रहा है लेकिन क्योंकि यह 7000 का डिवाइस है तो यह बहुत बढ़िया स्कोर है इसके लिए परफॉर्मेंस में कोई दिक्कत नहीं आगी रेगुलर गेमर्स के लिए डिवाइस नहीं है वो गेम्स आप बढ़िया नहीं बढ़िया तरीके से नहीं कहल पाएंगे अस्वल्टेट वग्यारा बॉर्डन गॉंबट फाइव या और हो गए वो आप लो ग्राफिक सैटिंग पे खेल पाएंगे लेकिन बाकी परफॉर्मेंस में एप्स बगर चलाने में इंटरनेट चलाने में कोई दिक्कत नहीं है मल्टिटच मैं ओने दे रहरा हूं इस फोन में आपको तो आप लेख सकते हैं फाइफ पिक्सल का फ्रेंट फेसिंग कैमरा है मैं आपको कुछ इमेज दिखाता हूँ जो मैंने क्लिक करे थे इससे तो ये आप देख सकते हैं नाचुरल कलर्स आ रहे है हालांकि डिटेल musi करने पहुत शानदार नहीं आ रही ठीक ठाक डिटेल है लेज बड़े अच्छे आ रहे है और अवरल एक इमेज का महौल जो बनने की बात होती है नाचुरल कलर जो के साथ वो है, details बहुत बारीकी में नहीं है लेकिन आपको बहुत शांदार images मिल रही है ये थोड़ा overexposure camera ने ले लिए light से चुंधिया गया, लेकिन जब मैंने flash on किया तो image बहतरी नहीं है सबसे बड़ी हमें impression हो उसके front camera से ये beautify नहीं करता image को और जैसी है raw image देता है इसलिए colors natural हा रही है detail natural हा रही है जैसा कि मुझे पसंद है तो camera के मामले में दोनों ही camera शांदार हैं लेकिन front megapixel 5 megapixel camera rear से और भी बढ़िया है इसमें phone में काफी चीज़ें हैं जो आप customize कर सकते हैं phone, cyanogen OS version है 12.0 android version है 5.0.2 इसका ही मतलब नहीं android apps नहीं चलेंगी play store है सारी android apps चलेंगी gaming review भी मैंने इसका खेल के दिखाया था आपको currently subscribe कीजिए अगर वो miss कर दिया थो तो दोस्तों काफी हमने बाते की phone OTG cable support नहीं करता लेकिन micro SD card अराम से डाल सकते हैं जिसमें आप apps मूफ कर सकते हैं और आपको यह phone खुशियां ही देगा और करनी वीडियो पसंद आया तो फ्री सब्स्राइब कीजिए और मैं मिलता हूँ अगली बार